बोर्ड परीक्षाओं में बैठने वाले सभी बच्चों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। एक ख़ास अपडेट के साथ मैं आपके साथ आया हूँ। आज मैं ये बताने जा रहा हूँ कि आपको Board exam में जो कॉपियाँ मिलने वाली हैं उसे आप किस प्रकार फिल करेंगे। सबसे ऊपर का पेज हम अभी बता रहे हैं किस प्रकार फिल करेंगे, जहाँ पर आपकी इन्फॉर्मेशन होती है। तो ये ध्यान से भरिएगा, क्योंकि एक व्यक्ति के नाम पर एक ही copy अलॉट होगी। ऐसा नहीं कि आपने अपनी copy को गंदा कर दिया, काट दिया, फाड़ दिया या उसमें और भी बहुत सारी गलतियाँ कर दी और इसके बाद आप सोचें कि मुझे दूसरी copy अलॉट हो जाएगी, तो ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं है। तो आप अपनी copy को किस प्रकार भरेंगे ध्यान दीजिएगा। इस copy में कहीं पर भी आपको अपना नाम अंकित नहीं करना है। मैं स्वयं भी एक अध्यापक हूँ, तो मैं देखता हूँ कि सौ बार बताने के बाद भी बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि फिर भी अपना नाम लिख देते हैं। पता नहीं उन्हें ऐसा क्यों लगता है कि मेरे नाम को लिख देने से मेरी कुछ विशेष पहचान बनने वाले नहीं है। ध्यान दीजिएगा कि आपके नाम के लिखने के कारण हो सकता है आपकी copy रिजेक्ट हो जाए, क्योंकि कभी भी बोर्ड कॉपियों में आपको अपना नाम नहीं दर्शाना होता है। नाम न दर्शाने के पीछे कई प्रकार की सावधानियाँ हैं जो आपको देखते हुए रखी गई हैं। हो सकता है कि आप नाम को दर्शाएं, उस अध्यापक ने जिसने आपकी copy चेक की हो, हो सकता है वो नाम को देखते हुए आपके नंबरों के साथ कोई छेड़खानी करे, लेकिन यदि आप सिर्फ रोल नंबर दर्शाएंगे तो वहाँ पर अध्यापक को ही पता नहीं होता कि ये व्यक्ति है कौन, किस धर्म का है, किस समूह का है। तो ये मान के चलिए कि आप पूरी तरह सुरक्षित हैं। जो भी आपको अंकन होगा वो आपके वास्तविक लिखावट को देखते हुए और आपकी मेहनत को देखते हुए दिए जाएंगे। तो बोर्ड ने जो भी निर्धारित किए गए हैं, मैं हालांकि किसी और विषय में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ एक चीज़ बोलता हूँ कि आपको बोर्ड परीक्षाओं में copy में किसी भी जगह आपको अपना नाम अंकित नहीं करना है। बस एक चीज़ विशेष ध्यान दीजिएगा। तो क्या लिखेंगे हम लोग, तो ध्यान से देखिए, ये लिखा है परीक्षार्थी का अनुक्रमांक अंकों में। तो मान के चलिए कि मैं मान लेता हूँ कि मेरा अनुक्रमांक कुछ भी है, दो एक तीन जीरो पाँच छः, मान के चलिए कि मेरा अनुक्रमांक ये है, आपका कुछ भी हो सकता है। तो ये इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख। तो लोग क्या करते हैं कि लिखते हैं दो लाख तेरह हज़ार छप्पन, ये अपना रोल नंबर लिखते हैं। तो मैं आपको बता दूं, रोल नंबर लिखने का ये तरीका बिल्कुल गलत है।
आपको लाख में, करोड़ में, अरब में अपना रोल नंबर लिखने की आवश्यकता नहीं है। आपको कैसे लिखना है, देखिए पहला डिजिट क्या है हमारा, दो है, तो आपको अंक शब्दों की जगह लिखना है दो, फिर लिखना है एक, फिर लिखना है तीन, फिर जीरो, फिर पाँच और फिर छः। ध्यान दीजिएगा, इस प्रकार लिखने में आपका रोल नंबर किसी भी कंडीशन पे गलत नहीं होगा और ये आपके लिए बेहतर भी होगा। कई बार बच्चे लिखने में गलतियां कर देते हैं, दस लाख की जगह लाख हो जाता है, लाख की जगह करोड़ हो जाता है। जिन बच्चों को पढ़ने लिखने में कमज़ोरी है या जो पढ़ने लिखने में कमज़ोर हैं, ठीक है, तो उन बच्चों से कई बार ऐसी गलतियां हो जाती हैं। लेकिन जो मैंने तरीका बताया कि आप सिर्फ डिजिट को लिखिएगा, दो एक तीन जीरो पाँच और छः। इसके बाद में यहाँ पर देखिए विषय, आप हिंदी का पेपर देने वाले हैं तो हिंदी लिखिए, इंग्लिश का देने वाले हैं इंग्लिश लिखिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या अन्य कोई भी विषय जिसे आप देने वाले हैं आप उस विषय का नाम लिखिएगा। यहाँ पर आपको प्रश्न पत्र डालना है, जैसे कभी किसी में प्रथम प्रश्न पत्र, किसी में द्वितीय प्रश्न पत्र, या इस समय लगभग सभी विषयों का सिर्फ एक ही प्रश्न पत्र होता है। तो आपको प्रश्न पत्र में लिखना है केवल प्रश्न पत्र। यहाँ पर आप डालेंगे केवल प्रश्न पत्र, ये डालना है। इसके बाद में एक ऑप्शन ये दिया गया उसी के नीचे, कहता है प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक। प्रश्न पत्र जो आपको पेपर मिलेगा उसमें एक कोड पड़ा होगा, जैसे ए ओ हो सकता है, ए एक्स हो सकता है, ए ई ओ एक्स हो सकता है, या कोई भी कोड पड़ा होगा, उस कोड को आपको इस बॉक्स में भरना है। इसके बाद में नीचे देखिए परीक्षा का दिन, परीक्षा का दिन आपको डालना है। यहाँ पर परीक्षा की तिथि डालना है, जिस तारीख को आप पेपर देने गए हैं। ध्यान दीजिए कि कई बच्चों को तो पता ही नहीं होता है। आज की डेट में आप परीक्षा देने गए हैं तो आपको तारीख भी डालनी है और आपको पाली भी डालना है। यदि आप प्रथम पाली में दे रहे हैं पेपर तो उसमें प्रथम पाली, यदि आप द्वितीय पाली में दे रहे हैं तो आप उसमें द्वितीय पाली डालिएगा। अगला है केंद्र का नाम। तो ध्यान दीजिएगा कि आप जिस विद्यालय में पेपर देने जा रहे हैं उस विद्यालय को आपको पूरा नाम ध्यान रखना है। अगर ना ध्यान रहे तो आप अपने प्रवेश पत्र में देखिएगा, ठीक है, उसमें लिखा होता है केंद्र का नाम, तो यहाँ पर आपको अपने केंद्र का नाम डालना है। तो इतनी चीज़ों को बहुत ध्यान देकर आपको भरना है। यदि यहाँ पर कहीं भी आप गलती करते हैं तो हो सकता है आपकी copy रिजेक्ट हो जाए और आप परीक्षा में फेल भी हो सकते हैं।
तो इतनी चीज़ें जो थी वो ख़ास थी आपके लिए, जो मैंने आपको बताई। ये आपका बारहवीं का है और हाई स्कूल का पेपर दूसरे तरीके का होता है, लेकिन लगभग चीज़ें मिलती जुलती हैं। तो आप भी ध्यान दीजिएगा, हाई स्कूल वाले बच्चे भी ध्यान दें कि फ्रंट पेज को बहुत ही सावधानी के साथ भरना है, किसी भी प्रकार की गलतियाँ नहीं करनी हैं, क्योंकि अगर आपने गृह परीक्षा में, मतलब जो प्री बोर्ड के एग्ज़ाम दे रहे हैं या देने वाले हैं या छमाही अर्धवार्षिक जिसे कहते हैं, पेपर आप दे चुके हैं, तो आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं कि आपने कितनी गलतियां की हैं। क्योंकि एक कक्षा में यदि पचास बच्चे बैठते हैं तो कम से कम बीस से पच्चीस बच्चे, तीस बच्चों की copy तो हमें स्वयं सुधारनी पड़ती है। लेकिन ये परीक्षा थी आपकी गृह परीक्षा, तो हमने सुधार दिया और आपने सुधरवा लिया। लेकिन वहाँ पर जब बोर्ड परीक्षाओं में ऐसी गलतियाँ करेंगे तो हो सकता है कि ऐसी नौबत ही ना आए और आपकी copy रिजेक्ट भी हो सकती है। तो ध्यान दीजिएगा कि एक एक चीज़ों को बड़ी सावधानी से आपको भरना है। जो चीज़ें आपसे नहीं बनती हैं, आपका कक्ष निरीक्षक जो भी है, जो आपके कक्षा में ड्यूटी दे रहे हो अध्यापक होंगे, आप उनसे बताइए कि सर मुझे इन चीज़ों में दिक्कत हो रही है, कृपया आप मुझे इन, इस copy को भरने में मदद कीजिए, तो वो आपकी मदद करेंगे। लेकिन गलतियाँ आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। और इसके बाद में ये तो रहा फ्रंट पेज, और copy के अंदर हम कौन-कौन सी गलतियाँ कर जाते हैं जिसके कारण हमारे अच्छे नंबर नहीं आते हैं, या उन गलतियों के कारण हम जितनी प्रतिशत अंक आने की सोच रहे थे वो नहीं हो पाता है, या और भी कई चीज़ें जो हम सोचते वो हो नहीं पाता है। तो copy के अंदर हमें कौन-कौन सी सावधानी का ध्यान रखना है, ये हम अगले वीडियो में बात करेंगे। तो इस आज का वीडियो इतना ही। इस वीडियो को आप अधिक से अधिक बच्चों तक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इन चीज़ों को सीखें और आने वाले समय पे board exam में बिल्कुल भी गलतियां ना करें। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक, एक बार शेयर ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जो भी नए बच्चे हैं, पुराने बच्चे शेयर ज़रूर किया करें मैक्सिमम दोस्तों तक, ताकि अधिक से अधिक बच्चों तक जानकारी पहुंच सके। धन्यवाद।